ये लॉयर, डॉक्टर, इंजीनियर, ये सारे लोग इसके अंदर शामिल है जो कि पियोन की पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे होते हैं। ये है कि unemployment से भी ज़्यादा प्रॉब्लम हो चुकी है आज की तारीख में underemployment की। एक परसेंट यानी कि पचास इंस्टीट्यूट भी ऐसे नहीं हैं जो कि वर्ल्ड के टॉप पाँच सौ रैंकिंग में नाम शुमार करते हों। फिर हम कहते हैं कि brain drain हो रहा है। ये जो UGC है जो कि एक तरह से बांटे जा रही है सर्टिफिकेट और बांटे जा रही है लोगों को एक तरह से अप्रूवल कि आप यूनिवर्सिटी खोलो, यूनिवर्सिटी खोलो, तो वैसे हो गया कि जैसे एक लड़का है वो पचास लड़कियों को नंबर दिए जा रहा है और एक भी लड़की उसको कॉल बैक ही नहीं कर रही है, तो क्या फायदा? स्टूडेंट फोकस ही नहीं है, उनका फोकस है इंस्टाग्राम पे जो है घंटों तक रील को देखते रहना, लाइक करते जाना रैंडम लड़कियों को, उनको कमेंट करते रहना, उनको ये बोलना कि वो कितनी सुंदर हैं, क्या है, उनको गर्लफ्रेंड बनने के ऑफर देना, उनके पीछे पड़े रहना। जब वक्त रहता है तो समझ नहीं होती और जब समझ आती है तो वक्त नहीं बचता। दोस्तों मेरा नाम है प्रियंक और आप देख रहे हैं Being Scientist चैनल में आपका स्वागत है। अक्सर आपने घरों में ये तो सुना ही होगा,
कि पढ़ाई नहीं करेगा तो अच्छी लड़की कहाँ से मिलेगी। मतलब पढ़ाई इक्वल्स नौकरी इक्वल्स पैसा।
लेकिन जो भी अच्छी पढ़ाई कर रहे होते हैं, हायर डिग्री ले रहे होते हैं, वो भले लॉयर हो, सी ए हो या फिर पी एच डी कर रहे हो, मास्टर्स, बैचलर्स जो भी कर रहे हो, वो कभी भी ये ड्रीम नहीं करते, ये इस तरह का नहीं सोच रहे होते कि एक दिन they will end up applying for peon job. और यहाँ पे जो भी मैं आपको सिनेरियो बता रहा हूँ वो एक तरह से मेजोरिटी ऑफ the time जो हो रहा होता है उसके बेसिस पे बता रहा हूँ। ऑफकोर्स एक्सेप्शन होते हैं, लेकिन जो मेजोरिटी जिस वे में जो ट्रेंड दिखा रही है उस बेसिस पे मैं आपको बता रहा हूँ। तो चाहे प्रेजेंट सरकार माने या ना माने या फिर उसको डिस्कस करे ना करे, पर ये बात तो तय है कि हमारे जो कंट्री है उसके अंदर unemployment यानी बेरोजगारी की समस्या दिन प्रतिदिन बड़ी होती जा रही है। इससे भी जो भारी मुद्दा है, जो इससे भी बड़ा मुद्दा है, और वो ये है कि unemployment से भी ज़्यादा प्रॉब्लम हो चुकी है आज की तारीख में underemployment की।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई?
और underemployment से मेरा मतलब वही है जहाँ से मैंने वीडियो की स्टार्टिंग की थी, और वो ये कि मान लीजिए कि पी एच डी किया हुआ आदमी है वो भी एक तरह से पियोन की पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहा है। Nothing wrong with peon position, ऐसा नहीं है कि पियोन की पोजीशन कोई बुरी होती है, लेकिन वहाँ पे जो मिनिमम एलिजिबिलिटी होती है वो पाँचवीं आठवीं पास होती है, और एक आदमी जो पाँचवीं आठवीं से तकरीबन पंद्रह अठारह साल आगे एजुकेशन ले चुका है, तो ऐसा क्या हो गया कि इतनी एजुकेशन लेने के बाद में भी उसे अच्छी नौकरी नहीं मिल रही और वो वापस पियोन की पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहा है, जस्ट because वो एक गवर्नमेंट जॉब है, एक तरह से सेफ्टी एंड सिक्योरिटी की जो हम बात करते हैं, बस उसकी वजह से। यू पी पुलिस के अंदर बासठ पियोन की पोजीशन निकलती है, जिसके अंदर सैंतीस सौ पी एच डी, अट्ठाईस हज़ार पोस्ट ग्रेजुएट और पचास हज़ार ग्रेजुएट जो है अप्लाई करते हैं। इसी तरह से इंडियन रेलवे के अंदर एक लाख पोजीशन निकलती है, जिसमें तकरीबन दो करोड़ युवा एक तरह से भरते हैं फॉर्म। कांस्टेबल की जॉब निकलती है जो कि काफ़ी मिनिमल होती है, उसके ग्यारह सौ पोस्ट के ऊपर दो लाख कैंडिडेट अप्लाई करते हैं। जो राजस्थान में पियोन की पोजीशन निकलती है उसके अंदर एक सौ उनतीस इंजीनियर, तेईस लॉयर, एक सी ए, तीन सौ तिरानवे पोस्ट ग्रेजुएट अप्लाई करते हैं। और जो एच पी के अंदर जो अभी रिसेंट में बता रहा हूँ दो हज़ार इक्कीस के अंदर बयालीस पोजीशन निकलती है, उसके अंदर भी P H D student apply करते हैं। और किस्सा केवल यहीं पे नहीं रुकता है कि ये लॉयर, डॉक्टर, इंजीनियर ये सारे लोग इसके अंदर शामिल है जो कि पियोन की पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे होते हैं।
कौन है ये लोग?
कहां से आते हैं ये?
अभी बताता है भाई, अभी बताता है।
अब इसके लिए थोड़ा पीछे चलना होगा और ये देखना होगा कि ये स्टूडेंट आ कहाँ से रहे हैं। तो सारे स्टूडेंट जो हैं किसी न किसी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से एक तरह से डिग्री ले रहे होते हैं। आज की तारीख में हमारे इंडिया के अंदर UGC से अप्रूव होने वाली तकरीबन थाउजेंड यूनिवर्सिटीज़ हैं और बाकी बहुत सारे ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि हायर डिग्री देते हैं, और वो सब मिला मिलू के अगर हम फाइव थाउजेंड इंस्टीट्यूट मानते हैं तो उन फाइव थाउजेंड इंस्टीट्यूट में से एक तरह से बहुत ही शर्मनाक सिचुएशन है कि ये फाइव थाउजेंड इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटीज़ जो हैं हमारे यहाँ पे, वो अगर डालेंगे तो इंडिया जो है वो नंबर वन आता है कि उसके पास सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ इंस्टीट्यूट्स और यूनिवर्सिटीज़ हैं। लेकिन वहीं पे अगर आप डाल देंगे कि इन फाइव थाउजेंड इंस्टीट्यूट्स में से एक तरह से एक परसेंट यानी कि पचास इंस्टीट्यूट भी ऐसे नहीं हैं जो कि वर्ल्ड के टॉप फाइव हंड्रेड रैंकिंग में नाम शुमार करते हों। इनफैक्ट पचास तो मैंने ज़्यादा बोल दिया, हार्डली पाँच से दस इंस्टीट्यूट हैं जो कि एक तरह से टॉप फाइव हंड्रेड रैंकिंग के अंदर आते हैं। और उसके अलावा जिनका हम बहुत नाम सुनते हैं जैसे कि डी यू का, जे एन यू का, वो भी जो है टॉप फाइव हंड्रेड की लिस्ट से बाहर ही बैठे हैं।
तुम साले एक एंटरप्रेन्योर को सुनने आ रहे हो, बट तुम में से कोई एंटरप्रेन्योर बन नहीं रहा है, ठीक। तो मतलब घूम फिर के साले वो सब के सब, कोई I I T Delhi, कोई आई I T Bombay, कोई इंजीनियरिंग कॉलेज का लड़का, राइट, ये लोग एंटरप्रेन्योर बन रहे हैं। बट मेरे को दिल्ली यूनिवर्सिटी एंटरप्रेन्योरशिप के मैप से हटता हुआ दिख रहा है।
तो ये सिस्टम कुछ ऐसा हो गया है कि सरकार ने पाँच हज़ार जगह अपनी एनर्जी, पैसा वगैरह तो लगा दिया वो कुएं खोदने के अंदर, लेकिन उन कुओं में से जो है वो पचास इंस्टीट्यूट जो है वही एक तरह से अच्छे निकल के आ रहे हैं, बाकी तो जो है पानी नहीं दे रहे हैं और सूखे पड़े हैं।
We simply went on opening university after university after university. It became more a political game rather than the primary mandate that I should have highest quality of education imparted as well as a certain quality of research being turned out.
अब चूंकि मैं खुद एक पीएचडी स्टूडेंट रह चुका हूँ इंडिया के ही एजुकेशन सिस्टम से और मेरी सारी एजुकेशन इंडिया के प्रीमियर इंस्टीट्यूट से ही हुई है, तो मैं यहाँ पे राइट now एक तरह से पीएचडी का एग्जांपल ले रहा हूँ, पर ये किसी भी एक तरह से प्रोफेशन के लिए ट्रू है, भले आप लॉयर हैं, सीए है या कोई भी देख रहा हो, हर एक के लिए इक्वली ट्रू है। तो होता क्या है कि जैसे यहाँ पे दो तरह की कैटेगरी अपने आप ही डेवलप हो जाती है, एक जिसे अपन क्रीमी लेयर बोल सकते हैं, एक जिसे नॉन क्रीमी लेयर बोल सकते हैं। क्रीमी लेयर से मेरा मतलब वो ओबीसी वाला क्रीमी नॉन क्रीमी लेयर नहीं है, बल्कि क्रीमी लेयर में उन्हें कहूँगा जो कि इंडिया के अच्छे इंस्टीट्यूट से जिन्होंने एजुकेशन ली है, और एक नॉन क्रीमी लेयर जो कि जैसा कि मैंने बताया जिनका कि कोई स्टैंडर्ड नहीं है, कोई ग्लोबल स्टैंडर्ड पे कोई उनका कोई पूछने वाला नहीं है, कोई उनका नाम नहीं आता, किसी भी तरह का उनका कोई भी ऐसा एक्सपोजर नहीं है। और चूंकि नॉन क्रीमी स्टूडेंट्स की संख्या ज़्यादा है, चूंकि नॉन क्रीमी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, इंस्टीट्यूट्स हैं वो ज़्यादा हैं, तो इवेंचुअली जब ये लोग वापस एम्प्लॉयमेंट ढूंढने के लिए जाते हैं तो ये एम्प्लॉयबल होते ही नहीं है। और इसमें कोई वंडर भी नहीं है कि जब ये रिपोर्ट आती है कि एटी टू नाइन्टी परसेंट जो एक तरह से पॉपुलेशन है, जो स्टूडेंट्स जो निकल रहे हैं, ग्रेजुएट हो रहे हैं, वो एम्प्लॉयबल ही नहीं है, क्योंकि उनको जो नेसेसरी स्किल्स है उन्होंने वो अक्वायर ही नहीं किए, ना ही उस एटमॉस्फेयर, उस एनवायरनमेंट के अंदर रहे, तो वो कहाँ से एम्प्लॉयबल हो पाएंगे।
एक सौ तीस करोड़ लोग हैं, काम वाला बंदा ढूंढने जाओगे ना सवा करोड़ में नहीं मिलेंगे।
अब यहीं पे अगर हम पीएचडी स्टूडेंट की बात करें तो यहाँ पे जो है number of PhD student बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन साथ साथ में जो जॉब है वो वापस घटती जा रही है। यानी कि एक तरह से number of PhD student तकरीबन दो लाख निकलते हैं हर साल हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट से अलग अलग फील्ड के अंदर, लेकिन वहीं पे अगर हम जॉब की बात करें तो वो ये बताती है कि दो हज़ार तेरह चौदह के अंदर तकरीबन आठ सौ जॉब निकलती थी हर साल, और आज की तारीख में दो हज़ार बीस तक आते आते वो जॉब मात्र दो सौ के तकरीबन रही है। तो कहने का मतलब ये है कि एक तरह से दो लाख स्टूडेंट हो रहे हैं आपके पास में, और उसके लिए उनके लिए जॉब कितनी है, जो सरकारी जॉब की मैं बात कर रहा हूँ वो हार्डली दो सौ है कि हज़ार स्टूडेंट में से एक पीएचडी स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा गवर्नमेंट जॉब के अंदर। मतलब आप सोच के देखिए कितना कट थ्रोट कॉम्पिटिशन है। और ये कंपटीशन तो मैं परमानेंट पोजीशन के लिए बोल रहा हूँ, अगर आप टेम्प्रेरी पोजीशन भी निकाल दे, कुछ कॉन्ट्रेक्चुअल पोजीशन यानी कि कोई project assistant, junior research fellowship, ऐसा सीनियर रिसर्च फेलोशिप, तो ही आपको समझ में आ जाएगा कि उस कॉन्ट्रेक्चुअल पोजीशन जिस पे बीस तीस हज़ार रुपये मिलते हैं मात्र और छः महीने एक साल का कॉन्ट्रैक्ट रहता है, उसके ऊपर भी दुनिया भर की एप्लीकेशन आती है। और ये जो दो सौ जॉब भी अगर निकल रही है तो उसमें भी जो है अस्सी परसेंट जॉब वापस ऐसी होती है जो कि प्योरली मेरिटोक्रेसी के ऊपर बेस नहीं है, यानी कि उसमें बहुत सारे बायसेस हैं। वो बायसेस बहुत सारे हो सकते हैं कि आप बेसिकली किन के अंडर पीएचडी करके आए हो, यानी कि वो बेसिकली सुपरवाइजर कितना महान है, या फिर वो इंस्टीट्यूट कितना महान है, या फिर आप पर्टिकुलरली किस रीजन से आते हो। मतलब मान लीजिए एक पर्टिकुलर बंगाली रीजन से आते हैं तो बंगाली बंगाली अपने आप को फेवर करेंगे, मराठी आ रहे हैं तो मराठी मराठी फेवर करेंगे, साउथ इंडिया है तो south Indian south Indian favour करेंगे, और यूपी वाला है तो वो तो यूपी वाले को भगा देगा दूसरे वाले को देख के। तो वो रीजन कहाँ से आ रहे हैं, रिलीजन कौन सा है, कौन सा जेंडर है, लड़की है, या फिर किसी मंत्री से आप जान पहचान निकलवा के ला रहे हो, या फिर आप कहीं से पैसे वैसे खिला रहे हो, तो इतने सारे इन सब दो सौ पोजीशन के अंदर बायसेस हैं कि जिसका कोई हिसाब नहीं है। तो उसके अंदर जो एक्चुअल में जो डिजर्विंग कैंडिडेट है वो तो मतलब कहीं छुप ही जाता है।
हमारे यहाँ ऐसा ही होता है।
और वहीं पे हम दूसरा जो majority of the time job दे रहा होता है वो होता है प्राइवेट सेक्टर। तो प्राइवेट सेक्टर में अगर आप देखोगे तो वहाँ पे जो है एक तरह से अगर आप इंडीड के ऊपर जाके देखोगे तो जो एवरेज सैलरी एक तरह से असिस्टेंट प्रोफेसर की बताता है जो है, और जो एवरेज सैलरी जो पियोन की बताता है वो एक तरह से केवल दुगुना डिफरेंस है ऑलमोस्ट, उससे ज़्यादा का डिफरेंस नहीं है। Which basically suggest की अपने आप में जोक है कि जो पाँचवीं क्लास पढ़ा है उसको जो है जितनी सैलरी मिल रही है, जो पंद्रह साल और पढ़ गया उसके बावजूद भी उसको सिर्फ डबल सैलरी ही हो रही है। इतना तो मतलब स्टॉक मार्केट में भी अगर रख दे तो पाँच साल में पैसा एक किसी भी कंपनी में बढ़िया से बढ़िया कंपनी में डबल तो वो करके दे ही देता है। तो यहाँ पे क्या एक तरह से मनी का और टाइम का अप्रिशिएशन है, नोबडी अंडरस्टैंड्स that. और इन एवरेज सैलरी को देख के आपको समझ में आ गया होगा कि इस वजह से जो है अंडर एम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम कितनी ज़्यादा खतरनाक है। एक तरह से दीमक है जो दिख नहीं रहा है लेकिन अंदर ही अंदर खोखला करे जा रहा है।
अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब।
अब रही बात क्रीमी स्टूडेंट्स की, तो वो तो सीधा सीधा बाहर निकल जाता है क्योंकि उन्हें पता है इंडिया के अंदर कितने पापड़ बेलने पड़ेंगे।
We see that ninety percent of the products from excellent institutions, N I I, I C G E B, C C M B, I I C B, anything you take, Export, one-way traffic to U S or Europe. That is hurting.
और अच्छे से अच्छा पेपर पब्लिश करने के बाद में, अच्छे से अच्छा काम करने के बावजूद फिर वो वापस जब घूम के इंडिया आने का सोचते हैं, अब जब अप्लाई करते हैं तो वही सारे वापस बायसेस चल रहे होते हैं जो जो मैंने अभी आपको बताया। और उसके बाद में मतलब आप करो तो करो क्या एक तरह से। फिर हम कहते हैं कि brain drain हो रहा है, और फिर जो हमारे यहाँ के इंस्टीट्यूट से पढ़ के और फिर वहाँ पे गूगल के सी ई ओ बन जा रहे हैं, एडोब के सी ई ओ बन जा रहे हैं, ट्विटर के सी ई ओ बन जा रहे हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ पे क्या क्या उखाड़ रहे हैं। तो इसमें कोई हैरानी की बात नहीं है क्योंकि इंडिया एक्चुअल में फेयर मौका ही नहीं देता है एक तरह से सच में कॉम्पीट करने का।
वाह मोदी जी वाह, वाह वाह।
अभी जो नॉन क्रीमी लेयर होता है उसकी खुद की क्रिटिकल थिंकिंग तो होती नहीं है, साथ के साथ में ना ही वो इतने स्किल्ड होते हैं, ना ही उन्हें इतना कॉन्फिडेंस होता है। तो यहाँ पे अगर कोई पॉलिटिशियन आ जाता है या कोई बाबा आ जाते हैं जो कि होप they रहे होते हैं, एक एक अच्छी अच्छी बातें बोल रहे होते हैं, एक पॉजिटिविटी सो कॉल्ड जैसे हम कहते हैं वो डाल रहे होते हैं, तो हम वो सब भूल जाते हैं कि रियलिटी क्या है और हम उस आदमी की तरफ जाने अनजाने खींचे चले जाते हैं और हम उसको सपोर्ट करने लगते हैं।
डब्ल्यू ई एन आर की रिपोर्ट के हिसाब से तिरेपन मिलियन इंडियंस unemployed हैं। इस एम्प्लॉयमेंट को हटाने के लिए दस मिलियन न्यू जॉब चाहिए होंगी, मतलब कि हर दिन सत्ताईस हजार जॉब चाहिए होंगी, तब जाके बारह साल में अनएम्प्लॉयमेंट खत्म होगा। आज से भी अगर काम स्टार्ट किया जाए तो बारह साल लगेंगे और तब जाके आपकी क्या एज होगी। आप कितना ही महिमा मंडन कर लें किसी भी गवर्नमेंट का, लेकिन किसी भी गवर्नमेंट के बस की नहीं है ये काम करना।
और पर्सनली मेरे को ये देख के बहुत पिटी फील हो रही होती है कि एक तरह से जो पॉलिटिशियन है वो कुछ इस तरह से भाषण दे रहे होते हैं जैसे कि स्टूडेंट लोग जो हैं जिनकी पढ़ने की उम्र है वो इन सब मुद्दों में निकल जाते हैं कि भाई जो है हिजाब पहनना चाहिए नहीं पहनना चाहिए, या फिर आ, किसी को छोटी मतलब हॉट पैंट पहनना चाहिए यूनिवर्सिटी में नहीं पहनना चाहिए, और वो मोर्चा निकाल रहे हैं। तो अगर आप इन्हीं से पूछोगे तो ये लोग कहेंगे कि हम संस्कृति को बचा रहे हैं, सभ्यता को बचा रहे हैं। And my clear answer to you is कि
क्या कर रहा है यार तू, मतलब मजाक है क्या? वो सब बंद कर दे, तुम सब अपनी जिंदगी बर्बाद करो।
तुम्हें पचास पचास बार बोले हैं, पढ़ने लिखने वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए। हैं? अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, आई ए वाई एस बनो और देश को संभालो, लेकिन नहीं।
पाँच सात साल बाद में आप दिखोगे भी नहीं और इतने फ्रस्ट्रेटेड हो जाओगे ज़िंदगी के अंदर कि फिर आप उसी गवर्नमेंट से जॉब के लिए मांगोगे,
और न मिलेगा। ये सरकार जो है ना, गद्दी पर जो बैठा है वो कुछ मिलने वाला है नहीं।
लेकिन आपको ये नहीं समझ में आएगा कि बेसिकली जॉब जो है वो तो एक फ्रूट होता है एक अच्छे एजुकेशन सिस्टम का। अगर आपने एक अच्छी एजुकेशन ली है तो आपको सर्टेनली जॉब मिलेगी। और इस बात का प्रूफ ये है कि मुझे कभी भी एम्प्लॉयमेंट के लेवल पे, मिलने के लेवल पे कभी भी मुझे दिक्कत नहीं हुई।
एक्चुअली अगर आप ढंग से काम करने वाले बंदे हो तो India is as good a market as any, ठीक है। तो एक सौ तीस करोड़ लोगों से मत डरो। एक्चुअली तो ऑस्ट्रेलिया जितनी पॉपुलेशन है जो यहाँ पे एक्चुअली में काम कर रही है, आ, बाकी तो ड्रीम इलेवन पे टीम सब बना लेते हैं।
तो अगर आपको मांगना ही था तो आप फ्रूट क्यों मांग रहे हो? आप एक अच्छा सा जो बीज मांगते कि हमें एक एजुकेशन सिस्टम जो है वो स्ट्रॉन्ग दो, वो आपने मांगा नहीं, अब आप जॉब मांग रहे हो। लेकिन हम कभी अपने पे क्वेश्चन नहीं पूछेंगे कि हम एक्चुअल में गवर्नमेंट को अपनी प्रायोरिटी सही से डिसाइड करने ही नहीं दे रहे हैं। ये तो वो बात हो गई कि बाप ने बेटे को सही से संस्कार नहीं दिए, फाइनली एक दिन बेटे ने बाप को बाहर निकाल दिया घर के, और अब जो बाप जो है वो कंप्लेन कर रहा है कि सरकार वृद्धाश्रम ज़्यादा क्यों नहीं खोलती है। अरे तो आपको भैया अच्छे संस्कार देने चाहिए थे अपने बेटे को कि वो आपको बुढ़ापे में बाहर ना निकाले।
रोजगार ही नहीं है। अगर पढ़ाई रहता तो हम पढ़ने के लिए जाते कि जाते मोबाइल मोबाइल ये वो करने के लिए।
सो फाइनली आपको सॉल्यूशन की बात करते हैं तो ये जो UGC है जो कि एक तरह से बांटे जा रही है सर्टिफिकेट और बांटे जा रही है लोगों को एक तरह से अप्रूवल कि आप यूनिवर्सिटी खोलो यूनिवर्सिटी खोलो, इस पे जो है मतलब सत्रह जगह एनर्जी लगाने से बढ़िया है कि पांच इंस्टीट्यूट बनाओ लेकिन state of the art facilities वाले बनाओ। That makes more sense. ये तो वैसे हो गया कि जैसे एक लड़का है वो पचास लड़कियों को नंबर दिए जा रहा है और एक भी लड़की उसको कॉल बैक ही नहीं कर रही है, तो क्या फ़ायदा उसका।
क्या बढ़िया था गुरु।
दूसरा मुझे लगता है कि इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी की भी बहुत बड़ी मिस्टेक है कि वो अभी तक इस बात को नहीं समझ पाए हैं कि कैसे जो उनके पास एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको सेल्फ सस्टेनेबल बनाया जाए, यानी कि एक ऐसा सिस्टम बनाया जाए जिससे कि उन्हें सरकार पे फंडिंग के लिए ज़्यादा डिपेंडेंट न रहना पड़े, बल्कि वो खुद कुछ ऐसे ही अपने एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर से ऐसा मॉडल निकाले जिससे कि जो है एक तरह से फंडिंग आना स्टार्ट हो जाए। इस डायरेक्शन के अंदर UGC ने एक अच्छा कदम उठाया है जिसके ऊपर मैंने पहले वीडियो बनाया, अगर सही से इंप्लीमेंट होता है तो yes there is a ray of hope. तीसरा चीज़, जो भी हमारे इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी के अंदर जो सिलेबस है वो बहुत ही ज़्यादा आउटडेटेड हो चुके हैं और उनको कॉन्स्टेंट रिवीजन की ज़रूरत है, और ना केवल कोर्स स्ट्रक्चर को बल्कि उनको पढ़ाने वाली जो फैकल्टी है उनको भी टाइम टू टाइम ट्रेनिंग और रिवीजन देने की ज़रूरत है ताकि वो आज की तारीख में एग्जिस्टिंग स्किल डेवलप करवा सके, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स एक तरह से एम्प्लॉयबल हो पाएँ। लेकिन मेरा एक फ्रेंड है गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी के अंदर, वो ये बताता है कि भाई मैं तो बहुत काम करना चाहता हूँ, लेकिन जो हमारे हेड ऑफ the department है वो कहते हैं कि भाई इतना तुम काम क्यों कर रहे हो, तुम्हारे काम करने की वजह से जो माहौल बिगड़ रहा है, बाकी के लोग जो है काम नहीं करना चाहते उनको भी काम करना पड़ रहा है। तो एक तरह से यहाँ पे लैक ऑफ will power भी कह सकते हो, जो ऑलरेडी एक तरह से सिस्टम में बैठे हैं उनके एटीट्यूड में प्रॉब्लम है, तो एक तरह से करप्ट सिस्टम है।
देश संकट में है।
अनदर थिंग is कि हमारा जो पूरा फोकस है वो ही हिला हुआ है, मतलब कि हम कास्ट क्या है किसी की, रिलीजन क्या है, हम उसके हिसाब से बेसिकली वोट कर रहे होते हैं। हमें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि सामने वाला जो है मतलब एजुकेशन सिस्टम की बात कर रहा है कि नहीं कर रहा है, क्योंकि अगर कोई अच्छे एजुकेशन ही नहीं दे पाए तो इवेंचुअली वो कैसे एम्प्लॉयबल होंगे, और जिन्हें अच्छी एजुकेशन मिल जाती है वो इवेंचुअली एम्प्लॉयबल तो हो ही जाते हैं। तो अगर आपका फोकस हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, दलित इन सब की पॉलिटिक्स से हट के और एक्चुअल में अगर आप ये डिमांड करने लगोगे कि भाई हमें तो एजुकेशन अच्छा चाहिए, ये हमारी फोरमोस्ट प्रायोरिटी है, तो जो है वापस पॉलिटिशियन भी उसी लेवल पे बात करेंगे। नहीं तो फिर वो क्या है, वो देख रहे हैं कि ज़्यादातर लोग यही बात कर रहे हैं, उन्हें यही चाहिए, तो वो भी वापस वही बात कर रहे होते हैं जो कि आपको चाहिए। तो एक तरह का ये विशियस साइकिल है कि मतलब यहाँ पे एक तरह से वापस हम पॉलिटिशियन किन्हें चूज़ करेंगे जो कि इतने एजुकेटेड नहीं होंगे, तो वो अगर एजुकेटेड नहीं होंगे तो वापस वो एजुकेशन को इंपॉर्टेंस नहीं देंगे, आपको भी कोई एजुकेशन की जो मोटिवेट नहीं कर रहे होंगे, इंस्पायर नहीं कर रहे होंगे, तो वापस आप भी जो है उन्हीं लोगों को चूज़ करोगे। तो यही एक तरह से विशियस साइकिल चलता रहेगा और यहीं पे जो है हम फंसे रह जाएंगे। हम मतलब कब तक प्रगतिशील रहेंगे? पचहत्तर साल हो चुके, हम तब भी जो डेवलपिंग थे, हमारे साथ में बहुत सारी कंट्रीज चली थी, वो डेवलप्ड हो चुकी है, लेकिन हम आज भी डेवलपिंग हैं।
तो साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
Now last but not the least, और वो ये कि स्टूडेंट्स के पास जो है आज की तारीख में डिस्ट्रैक्शन का सामान बहुत आ चुका है और ये डिस्ट्रैक्शन ही जो है उनके डिस्ट्रक्शन का कारण बनता है बाद में। क्योंकि होता क्या है कि बेसिकली रिसोर्सेज तो बहुत सारे हैं, अगर कोई मान लीजिए नॉन क्रीमी इंस्टीट्यूट से भी पढ़ रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी जो है आज की तारीख में ऑनलाइन बहुत सारे रिसोर्सेज हैं जिससे एक्सेस करके वो अपने स्किल डेवलपमेंट कर सकता है, पर स्टूडेंट फोकस ही नहीं है, उनका फोकस है
सबका पढ़ाई लिखाई जो है स्टूडेंट्स सब खाली छौड़ी पटाता है।
मतलब वो हो जाएगा कि जब टाइम रहता है, जब वक्त रहता है तो समझ नहीं होती, और जब समझ आती है तो वक्त नहीं बचता, तो ऐसा कुछ हो जाने वाला है। तो बेटर है कि जो स्टूडेंट जिस भी यूनिवर्सिटी के अंदर हैं, वो भले क्रीमी इंस्टीट्यूट हो या non creamy institute, at least जो है अगर आप नॉन क्रीमी इंस्टीट्यूट में हैं तो you have to push the boundaries, और आपको जो है अपने लेवल पे उसी इंटरनेट को इस्तेमाल करके कुछ स्किल को जो डेवलप करने का या अलग अलग जगह पे जाके ट्रेनिंग लेने का आपको बिल्कुल जो है एफर्ट करना पड़ेगा, हसल करना पड़ेगा। अगर आप इन्हीं सब चिंदी चीज़ों में उलझ के रह गए तो I am telling you the future is very dark for you.
काश हर हिंदुस्तानी के दिल में जलती हुई लौ को पर लग जाएं और उस लौ की परवाज से सारा आसमान रोशन हो जाए।
So I wish you all the best. So आज के लिए इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होगी। जय विज्ञान।